हालो मरोब असलामलीकूम कैसे हैंज आप सब लोग उम्मिद करती हूं कि बहुत ही अच्छे होंगे इंशालला खेरियत से होंगे तो बस आज को जो मेरा व्लॉग है थोड़ा सा क्लीनिंग का व्लॉग है क्योंकि जहां हम खाना बनाते हैं करते हैं उस जंगा को हमें क्लीन भी रखना चाहिए क्योंकि काफी लोग ऐसे होते हैं कि माशाला खाना तो बहुत ही जादा लजीज बनाते हैं बट उनका किछन वग्यारा सब बहुत ही जादा गंदा मतलब मैंने कईयों को यह देखा है कि उनकी टाइल्स और टाइल्स के पास जो स्विच बोर्ड होत बटन जिस टाइम धोले उस टाइम भी आप एक कपड़ा टाइल्स पर मार दें जरूरी नहीं कि उसको डीप लिंड करें जो चीज जब जब गिर रहे हैं उससे तब तब क्लीन कर दें अब कहीं लेडिज होती हैं वह इस तरह कंप्लेंड करते हैं कि हमें तो टाइम ही नही और फैमली में आप तो कर सकता है ना आपके पास सेटेडे सेंडे होता है अब देखो बहाने बनाने के लिए तो यह भी बोल सकते हैं गवाई एक दिन मिलता है चुटी में उसमें भी हम इसमें काम में लग जाएं जिसको शौक होता है ना अपने घर को सजा के रखने का पूरा सबसी काटना और रोटी बनाना करना स्लैप क्लीनिंग और जो चुला हो डेली का है बट जैसे हमारे रैक्स हो गए या और भी कुछ चीज हो गई हमारे क्या कैबिनेट्स वगए तो उसके लिए आप एक दिन चूस कर लिजे या मतलब दिन का आधा हंटा निकाली जे एक चीज आप शेल्फ गएरा क्लीन कर लेंगे तो आपको भारी नहीं पड़ेगा और वसी मेरा कुछ एक प्लांट जो था मनी प्लांट वो सूख गया था तो बीच में उसके यह वाली जो जैसे खाली आप देख रहे हैं यहां से पत्ते टूट गयते बिल्कुल सूख गय में यह एक अच्छा सा मेरा मनी प्लांट ग्रो हो जाएगा तो बस इसलिए मैं क्या करती हो ना जैसे यह डंडिया है अब मैं इसको फेकोंगी एक्स्टा है इसको मैं दुबारा से पानी में करके रख दूगी ताकि इसकी रूट्स और निकल जाया और फिर मैं किसी दूसर जब मैं यह वाला चोटा बॉक्स बड़े प्लांटर में इसको शिप्ट करूंगी तो जो मेरी डंडिया है यह मैं इसके अंदर लगा दूगी तो बस जो हमारे प्लांट्स होते हैं इसको भी मतलब घर की जो रॉनक होती है प्लांट्स ही होते हैं तो बस मैं इसको भी इस पानी वानी दे के जंगा सेट कर दूँगी अच्छा मेरी छट पे ना बहुत जादा धूप है मतलब पहले वाले फ्लैट में बिल्कुल धूप नहीं आती थी मैं तरस्ती थी और यहां पर इतनी माशाला की तेज धूप है कि मेरे प्लांट सूख जाते हैं तो इसलिए मुझ अर्षकी तब थोड़ी ठीक नी थी उसको देखने के लिए और बस यह मौसम अगर ऐसे ही चल रहा था और बस फिर इसके बाद मैंने खाना तो मेरे बना हुआ था मैंने सामर और इडली बनानी थी सामर मेरा बनके रेडी था और बस मैं फिर नीचे चली गई थी कुछ और देखने के लिए और यहां पर लाल वाली गाजर जो डेली वाली गाजर होती है तो मैंने सोचा कि मैं गाजर ले लूँ और बच्चों का भी दिल कर रहा था इंशालला तो फिर नेक्स व्लॉग में आपको दिखाऊंगी गाजर का हलवा की किस तरह बनाते हैं बहुत ही जीवे बताऊंगे आपको गाजर के हलवे का कि मज़ा आजाएगा तो इंशालला तब तक के लिए आप वेट कीजे और मेरी वीडियो को देखते रहें ऐसे प्यार करते रहें इंशालला फिर मिलेंगे तब तक के लिए अपना खैल रखें अलाहाफेज